Good morning student, class eleventh physics. हम स्टडी कर रहे हैं चैप्टर नंबर एट और आज का हमारा टॉपिक है gravitational potential. What is the gravitational potential? The amount of work done in moving a unit mass from infinity to any point of gravitational potential at that point. मतलब सपोज ये हमारी अर्थ है, अर्थ के आसपास का जितना भी एरिया है वो हमारे लिए क्या हो जाएगा, ग्रेविटेशनल फील्ड। अब कि कोई एक ऑब्जेक्ट है पी जिसका मास है एम, इन्फिनिटी से उसको ग्रेविटेशनल के एक पॉइंट तक लाने के लिए जितना वर्क हम करते हैं उसी को हम बोलते हैं gravitational potential. हिंदी में होता है गुरुत्वाकर्षण विभव। एकांक द्रव्यमान की वस्तु को अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जितना कार्य करना पड़ता है उसे उस बिंदु का गुरुत्वीय विभव कहते हैं। I hope so meaning समझ में आ गया कि अनंत से किसी बिंदु से, अनंत से किसी वस्तु को गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जितना कार्य करना है, मतलब जितना वर्क हम करते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, गुरुत्वाकर्षण विभव। It means gravitational potential. Simply it is the gravitational potential energy possessed by a unit test mass. मतलब तब उस ऑब्जेक्ट का जितना भी मास है वो कितना रहेगा, वन यूनिट। हो सकता है वो वन के जी हो, राइट। तो जो भी ऑब्जेक्ट का मास होगा वो यूनिट के फॉर्म में होगा, मतलब वन के जी के फॉर्म में। gravitational potential का फॉर्मूला होता है V equals to U by M. M उस ऑब्जेक्ट का मास है, यू उसकी potential energy. U equals to minus G M upon में आर. ऑलवेज क्या होता है, ये नेगेटिव होता है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हो जाएँगे, the gravitational potential at a point is always negative. मतलब जो gravitational potential है वो कैसा होता है, ऑलवेज नेगेटिव। जस्ट मैंने अभी बताया, राइट, क्योंकि उसको हम इन्फिनिटी से लेकर आ रहे हैं, it means कि हम उसको अपोजिट वर्क कर रहे हैं, इसलिए इसका साइन कैसा होता है, नेगेटिव। और वी कैसा होता है, V is maximum at infinity. मतलब जो ऑब्जेक्ट है जितनी ज़्यादा डिस्टेंस पे होगा उसका gravitational potential उतना ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि जितनी डिस्टेंस से हम किसी ऑब्जेक्ट को लेकर आएँगे ग्रेविटेशनल फील्ड तक, हमें उतना ज़्यादा काम करना पड़ेगा, और जितना ज़्यादा काम मतलब जितना ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा, gravitational potential की वैल्यू उतनी ज़्यादा होगी। It means कि अगर कोई ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पोजीशन पे है तो उसके लिए gravitational potential की वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी। The SI unit of gravitational potential is joule per kilogram.
Joule per kilogram. U it means energy है, एनर्जी के लिए हम क्या यूनिट यूज करते हैं? जूल। और दिस इज मास, मास के लिए यूनिट क्या हो जाएगी? Kilogram. The dimensional formula is M zero L two T minus two. ये तो हमारी थी डेफिनेशन gravitational potential, उसका फॉर्मूला और उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब हम इसका डेरिवेशन देखेंगे कि क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है तो किस तरीके से आता है। What is gravitational potential? Obtain an expression for it. गुरुत्वीय विभव किसे कहते हैं? बिंदु द्रव्यमान के गुरुत्वीय विभव के लिए व्यंजक निर्मित कीजिए। इस तरीके का क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले हम करेंगे consider a body of mass, मतलब ये अर्थ का हमने मास क्या सपोज कर लिया, capital M. Potential of M at P point is to be determined. Suppose unit mass is A situated a distance x from M, मतलब एम से एक्स की डिस्टेंस पे क्या है, पॉइंट ए है, ये हमने सपोज कर लिया, राइट। यहाँ से ए से हमें डी बी तक लाने के लिए हमने क्या करा, हल्का सा डिस्प्लेसमेंट करा। वो डिस्प्लेसमेंट कितना रहा, D x. Let M be the mass of the earth, let P be the point at distance from R, मतलब जो पी पॉइंट है वो कितनी डिस्टेंस पे है, आर डिस्टेंस पे है। क्लियर। इसी तरीके से अगर हम फोर्स अप्लाई करें उस ऑब्जेक्ट पे तो वो फोर्स ऑलमोस्ट कौन सा रहेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स। मतलब जब ए ऑब्जेक्ट को यहाँ तक लाने के लिए जितना वर्क करना है तो वो वर्क कौन से फॉर्म में होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स। तो यहाँ पर हम कौन सा रूल अप्लाई करेंगे, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। क्या फॉर्मूला होता है, एफ अपॉन में जी एम एम अपॉन में एक्स स्क्वायर, राइट। अब आपको पता है कि जो मास हमने ऑब्जेक्ट का लिया है स्मॉल एम, वो कितने केजी का है, वन केजी का, क्योंकि यूनिट मास बोला है हमने। तो इस एम के प्लेस पे हमने क्या रख दिया, वन। और जो ए ऑब्जेक्ट है, ए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी देके रखी है, एक्स। इट मीन्स यहाँ क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर। तो फाइनली एफ इक्वल्स टू कितना हो गया, जी एम अपॉन में x square. Let the mass be the move from A to B. Suppose हमने ए से बी तक, मतलब ये हमारी ए पोजीशन थी, हल्की सी पोजीशन अगर हम चेंज करते हैं ए से बी में तो कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, डी एक्स, मतलब without acceleration through a very small distance d x. तब हमारा वर्क डन क्या होगा, तो वर्क डन इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, D W equals to F d x. मतलब वर्क इक्वल्स टू क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स की प्लेस पे हमने लिखा है कैपिटल एफ और डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, मामूली डिस्टेंस डी एक्स, राइट। तो एफ के प्लेस पे हमने वैल्यू पुटअप कर दी जी एम अपॉन में एक्स स्क्वायर डी एक्स।
अब हमें टोटल वर्क निकालना है, कहाँ से? इन्फिनिटी से आर तक, क्योंकि इन्फिनिटी से हम कहाँ तक लेकर आए उसको आर तक। तो total work done can be obtained by integrating the above expression. तो टोटल निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन करते हैं, क्योंकि इंटीग्रेशन का मतलब होता है सम, इसीलिए हम हर प्लेस पे क्या निकाल लेंगे, उसका सम, मतलब इंटीग्रेशन करेंगे। तो W equals to क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी से R F D X, total work निकाल रहे हैं हम। तो देखो ये जो इंटीग्रेशन है किसके रिस्पेक्ट में है, एक्स के, तो जो जी एम है हमारे लिए क्या हो गई, कांस्टेंट टर्म हमने बाहर रख दी, infinity to R one upon में आर स्क्वायर डी एक्स हो गया। अब ये जो एक्स की पावर टू है न्यूमरेटर पार्ट में गई तो कितनी हो गई, एक्स की power minus two d x, right. अब एक्स की पावर माइनस टू है तो ये हो जाएगा इंटीग्रेशन करने पे minus two plus one upon में माइनस टू प्लस वन। तो यही वैल्यू हमने इस ब्रैकेट में पुटअप करी इंटीग्रेशन करने के बाद। तो ये वाला G M as it is, x की पावर माइनस टू का इंटीग्रेशन करा तो ये आया माइनस टू प्लस वन, मतलब एक्स की पावर माइनस वन अपॉन में भी माइनस वन। अब ये वाला जो माइनस साइन है आगे आ जाएगा, आगे आ गया, और जो x की पावर माइनस वन है उसको हमने लिख दिया वन बाय एक्स, ये लिख दिया वन बाय एक्स, कहाँ से कहाँ तक है, इन्फिनिटी टू आर। अब हम लिमिट कैसे पुटअप करेंगे, upper limit minus lower limit, minus G M upon में मतलब ब्रैकेट में वन अपॉन में R minus one by infinity. अब वन बाई इन्फिनिटी हमारे पास कितना होता है, ज़ीरो। It means कि इस प्लेस पे हमने क्या पुटअप कर दिया, ज़ीरो, और ये वन बाई आर, मतलब फाइनली हमारे पास टोटल वर्क डन हमारे पास कितना मिला है, W equals to minus G M upon में आर कितना मिला है। तो this work is gravitational potential at that point which is given by V equals to minus G M upon में आर. जी एम अपॉन में आर जो वर्क कर रहे हैं वही हमारे लिए क्या है, gravitational potential. It means कि V equals to कितना हो गया, माइनस जी एम अपॉन में आर, जिसमें जी क्या है, capital G universal gravitational constant and the capital M is the mass of the earth. Clear, ये मास ऑफ the earth है। तो अगर हम कुछ पॉइंट्स इसमें देखें तो क्या पॉइंट्स हो सकते हैं, gravitational potential is always negative. मैंने पहले ही बोल दिया था डेरिवेशन में जो आंसर आएगा वो ऑलमोस्ट नेगेटिव होगा, और gravitational potential जो भी होता है वो कैसा होता है, ऑलवेज नेगेटिव, उसकी वैल्यू हमेशा कैसी होती है, नेगेटिव, मतलब गुरुत्वीय विभव हमेशा नकारात्मक होती है। The intensity of gravitational field due to a point mass at infinity is zero, मतलब जो ग्रेविटेशनल मतलब अनंत पर एक बिंदु द्रव्यमान के कारण गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की तीव्रता शून्य है, मतलब यहाँ तक लाने में इन्फिनिटी पे उसकी वैल्यू कितनी रहेगी? Zero. The maximum value of gravitational potential is zero. मतलब अभी मैंने बताया था कि अधिकतम ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेविटेशनल की वैल्यू कितनी होगी? ज़ीरो। मतलब गुरुत्वीय विभव का अधिकतम मान कितना हो सकता है? शून्य हो सकता है। Thank you.